जय माता दी दोस्तों, आने वाली वट सावित्री व्रत के लिए आप सभी माताओं बहनों को ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान श्री हरि विष्णु आपकी जोड़ी हमेशा सलामत रखें और आप जीवन पर्यंत अपने पति की लंबी आयु के लिए वट सावित्री का व्रत करती रहें, यही कामना करती हूँ। और इसी कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, अभी वट सावित्री, varpuja, bargadahi या अमावस्या जो है वो आने वाली है। बहुत सारी माताएं बहनें वट सावित्री का व्रत पूरी विधिवत तरीके से रखती हैं, जो कि अभी आने वाली 6 जून को साल 2024 में रखा जाएगा। सबके घर की अलग-अलग परंपरा होती है, सब लोग अलग-अलग अलग तरीके से जो पूजन है, जो सामग्री है वो चढ़ाते हैं। बहुत सारे लोगों के घर की परंपरा के अनुसार जो वट वृक्ष के जड़ है या जो वट वृक्ष का पेड़ है उसमें शरबत चढ़ाने का नियम होता है और वो शरबत जो है वो क्यों चढ़ाया जाता है, आज के वीडियो में मैं संपूर्ण जानकारी जो है वो आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। और आपको वट वृक्ष में जो शरबत है वो किस प्रकार से चढ़ाना चाहिए और क्यों चढ़ाना चाहिए, चढ़ाने का महत्व जो है वो क्या है, आज के वीडियो में मैं सारा कुछ बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं कि शरबत जो है वो क्यों चढ़ाया जाता है। जब आप वटवृक्ष की पूजा करते हैं, पूरी विधिवत तरीके से सारा सामान जो है वो चढ़ाते हैं और जब चने या जो वट वृक्ष का फल है उसको निगला जाता है, उससे पहले ही जो शरबत है वो वट वृक्ष में चढ़ाया जाता है। अब बहुत सारे लोग जाके जैसे जल चढ़ाते हैं, सबसे पहले स्नान करवाते हैं और उसके बाद जो शरबत है वो पिलाते हैं और बहुत सारे लोग पूजा के लास्ट में पिलाते हैं। वो आप अपने घर की परंपरा के अनुसार देख सकते हैं। शरबत जो है वो ज़रूर वट वृक्ष को पिलाना चाहिए। अब ये नहीं है कि आपने उसमें नींबू भी निचोड़ लिया तो आपने रूह अफ़ज़ा भी डाल दिया तो आपने बर्फ़ भी डाल दी, इस प्रकार से नहीं, ऐसे नहीं। बस आपको नॉर्मल जो पानी आप लेके जाते हैं, जो आप जल लेके जाते हैं पूजा करने के लिए, उसमें थोड़ी सी चीनी मिला के वट वृक्ष की जड़ में ज़रूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा विधान है और हमारे यहाँ की परंपरा है। हो सकता है आपके यहाँ ना चढ़ाया जाता हो, लेकिन वट वृक्ष की जड़ में जो शरबत है वो ज़रूर चढ़ाना चाहिए। क्यों चढ़ाना चाहिए तो इसके बारे में मैं आप सबको बता देती हूँ कि अगर आप वट वृक्ष की पूजा करती हैं, वट सावित्री का व्रत रखती हैं और वट वृक्ष की जड़ में अगर आप शरबत चढ़ाती हैं या मीठा जल चढ़ाती हैं तो ऐसा माना जाता है कि पति पत्नी में अगर अनबन चल रही होती है तो जो मीठा हम चढ़ाते हैं तो दोनों में मिठास जो है वो घुल जाती है। क्योंकि ये जो व्रत है ये सावित्री जी ने, जो सत्यवान थे उनके पति, उनको यमराज से वापस लेके आई थी, तब से इस व्रत को करने का विधान बताया गया है। और ऐसा माना जाता है कि अगर आपसी सामंजस्य जो है वो नहीं बन रहा है या पति पत्नी में लड़ाई झगड़े इत्यादि हो रहे हैं या मनमुटाव जो है वो चलता रहता है और आप अपने रिश्ते को मजबूत बनाना चाहती हैं, आप उनसे जो प्रेम है वो जताना चाहती हैं या यूं कहूँ कि आपस में जो प्रेम है वो आप अपने जीवन में भरना चाहती हैं तो वट सावित्री व्रत वाले दिन, मतलब अमावस्या वाले दिन, आपको ये जो शरबत है, ये जो मीठा जल है, ये आपको वट वृक्ष में ज़रूर चढ़ानी चाहिए। और आपको अपने जीवन में जो भी चाहिए, या यूँ कहूँ कि पति पत्नी के बीच में सामंजस्य बनाने के लिए ये जो मीठा जल होता है ये सबसे ज़्यादा काम करता है, क्योंकि इस दिन भगवान त्रिदेव की पूजा अर्चना करते हैं, वटवृक्ष की पूजा करते हैं, साथ ही साथ सावित्री और सत्यवान जी की पूजा करते हैं, तो सबका आशीर्वाद जो है वो आपके रिश्ते के ऊपर पड़ता है। आपके पति की दीर्घायु तो होती ही होती है, लेकिन आप दोनों के जो रिश्ते हैं वो मजबूत हो जाते हैं, आप दोनों पति पत्नी में जो प्रेम है वो रहता है। इसलिए मीठा जो जल है वो चढ़ाने का विधान बताया गया है। अगर आप अभी तक पूजा कर रहे थे और आपने कभी ये मीठा जल जो है वो नहीं चढ़ाया है तो इस बार जो है वो ज़रूर चढ़ा के देखिए और आप देखेंगे कि आपके जीवन में खुशियाँ आएंगी, आपको जो सुखद अनुभव है उसकी प्राप्ति ज़रूर होगी। इसलिए जो मीठा जल है वो वटवृक्ष में चढ़ाया जाता है। तो आप आने वाली 6 जून को साल 2024 में मीठा जल या शरबत जो है वह ज़रूर चढ़ाइए और अपनी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहा होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके। तो आने वाली वट पूजा के लिए, वट सावित्री के लिए एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं। जय माता दी दोस्तों।